डॉक्टर यास्मीन राशिद डॉक्टर यास्मीन 21 सेतंबर 1950 को चकवाल पंजाब में पैदा हुई इस वक्त वो लहोर में मुकीम है यास्मीन राशिद एक टीबी माहिर मारूफ समाजी कारकुन और स्यासदान है इनका तालुक पाकिस्तान तहरीके इंसाफ से है यास्मीन राशिद पंजाब की वजीरे सेहत थी डॉक्टर यास्मीन राशिद ने अपना पेशा छोड़ कर 2010 में PTI में शमूलियत इक्तियार की वो तकरीबन 10 मुक्तलिफ बिमारियों की माहिर है इन्हों ने इप्तदाई तालीम चकवाल के गाउं नीला में हासिल की यास्मीन राशिद ने 1978 में यूनिवस्टी ओफ फात्मा जना मेडिकल लहोर से मेडिकल की डिगरी मुकम्मल की मजीद तालीम के लिए वो राइल कॉलिज में अपना दाखिला लेने के लिए बटान्या चली गई इसने कॉलिज ओफ फजीशन एंड सर्जन्स में डिगरी भी पाकिस्तान से हासिल की दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और साथ में दिये गए घंटी के निशान को दबा दें ताके हमारे आने वाली नई वीडियो का नोटिफकेशन बरवक्त आपको मिलता रहें गजिश्ता दहाई से कॉलिज ओफ फॉजिशन एंड सर्जन्स पाकिस्तान की रुकन है डॉक्टर यस्मीन का तालुक स्यासी घराने से है इनकी शादी 1970 में मुहम्मद राशिद नभी से हुई जो गुलाम नभी के बेटे हैं गुलाम नभी भुटो की हकुमत में वजीर थे इनका स्यासी करियर इनके सुसर के असरोर रसूख की वज़ा से शुरू हुआ क्यूंके वो भुटो की हकुमत में साबिक सैनिटर थे डॉक्टर यस्मीन के करियर का आगाज अच्छा नहीं था क्यूंके इसने पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम नमाज शरीफ के खिलाफ इलेक्शन लड़ा था डॉक्टर यस्मीन ने एन एं एक सो बीस से इलेक्शन लड़ा लेकिन हार गई नमाज शरीफ की ना एहली के बाद जिमनी इलेक्शन लड़ने का एक और मौका मिला सीट खाली हुई और नए इंतकाबाद का इन अकार्द हुआ यस्मीन को पीडी आई ने नामजद किया था 2018 में यस्मीन पीडी आई की जानित से मक्सूस निशिस्तों पर रुकन सुभाई असंबली मुन्तखिब हुई जल ही इन्हें काबीना में शामिल किया गया और प्राइमरी और सेकेंडरी हेल्थ केर की वजीर के तौर पर मुकरर किया गया 2009 में इसने युनिसेफ और स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट के साथ मिलकर गर्स एजुकेशन प्रोग्राम काईम किया का मकसद इन लड़कियों को स्कूल में दाखिल करना है जो पसमानदा है 2010 के सिलाप के बाद इसने मुझदफराबाद में आरजी स्कूल काईम किया इसने 20,000 से ज़्यादा तल्बा का इंदराज किया है और 161 आरजी सीखने की पनाह गाहें काईम की है अटियों को पालो है